Hello guys, welcome back to my YouTube channel the online education point. आज है 18 अगस्त और 18 अगस्त से जितने भी रिलेटेड Current Affair बन सकते हैं तो उसको इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और पिछला वीडियो का जो क्वेश्चन था 15 नंबर का, भारत के 75वें स्वतंत्रता दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए कौन से मंत्र दिए? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है एक राष्ट्र विकास के साथ, सेकंड में है सबका साथ सबका विकास, थर्ड में है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास, एंड फोर्थ में इनमें से कोई नहीं। तो जो आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास और सबका प्रयास, यही इसका करेक्ट है। यही मंत्र नरेंद्र मोदी ने 75वें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर सभी लक्ष्यों के प्राप्ति के लिए दिए थे। और आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय औषधि मूल्य निर्धारण प्राधिकरण यानी एनपीपीए के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? एंड आपके ऑप्शन है A number Rekha Kumari, B number Rajesh Das, C number Kamlesh Kumar Pant and D number Vishesh Deswal है। तो जो एनपीपीए के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया उनका नाम है कमलेश कुमार पंत और ये हिमाचल प्रदेश के कैडेट कोर 93 बैच के आईएएस ऑफिसर रह चुके हैं। हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश कैडर के 93 बैच के आईएएस अधिकारी कमलेश कुमार पंत को राष्ट्रीय मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति द्वारा राष्ट्रीय औषधि मूल्य निर, निर्धारण प्राधिकरण यानी एनपीपीए के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। आप यहां से इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने रेहड़ी पटरी वालों को पचास हजार रुपए तक के ब्याज मुफ्त ऋण प्रदान करने की योजना शुरू की गई है? एंड आपके ऑप्शन है राजस्थान सेकंड में है, हरियाणा थर्ड में है, गुजरात एंड फोर्थ में है केरला। रेह जो रेहड़ी पटरी है वो वेंडर को कहा जाता है। किसको? वेंडर को, ठीक ना। वेंडर जो होते हैं जो रोड के किनारे ठेले लगाकर अपना सामान बेचते हैं, उसी उन्हीं उन्हीं को रेहड़ी पटरी बोला जाता है। तो जो सेकंड का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी राजस्थान ने पचास हजार रुपए तक के ब्याज मुफ्त ऋण प्रदान करने की योजना शुरू की गई है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं राजस्थान में अशोक गहलोत सरकार ने सेवा क्षेत्र में काम करने वाले 18 से 40 वर्ष के आयु वर्ग के स्ट्रीट वेंडर्स, जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं, को पचास हजार रुपए तक के का ब्याज मुफ्त ऋण प्रदान करने की योजना शुरू की है। उनको जो पचास हजार रुपये मिलेगा उनको कोई ब्याज नहीं लगेगा, यानी ये ब्याज मुफ्त ऋण होगा, वो जो लोन होगा वो ब्याज मुफ्त होगा। नेक्स्ट है थर्ड नंबर। थर्ड नंबर है डूरंड कप पे फुटबॉल टूर्नामेंट का एक सौ तीसवां संस्करण किस शहर में आयोजित होने वाला है? और ये क्वेश्चन मैं करा चुका हूं। एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है राजस्थान, सेकंड में है हरियाणा, थर्ड में है गुजरात एंड फोर्थ में है कोलकाता। ये मैं आपका करा चुका हूं इस क्वेश्चन को पहले भी। मैं इस इस क्वेश्चन को इसलिए लिए ताकि आपका रिवीजन हो सके और स्पोर्ट्स से जितने भी आपका क्वेश्चन बन सकते हैं उस उन्हों मैंने उनको तीन वीडियो में कंप्लीट करा दिया हूं। तो अभी नहीं देखे हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाइए उसको चेकआउट कर लीजिएगा। तो जो डूरंड कप है, डूरंड कप है फुटबॉल का एक डूरंड कप है जो एक सौ तीसवां संस्करण आपको कोलकाता में आयोजित होने वाला है। ठीक, डूरंड कप फुटबॉल का एक, जैसे फुटबॉल का होता है ना, जैसे क्रिकेट का हो गया रणजी ट्रॉफी, उसी तरह से फुटबॉल का डूरंड कप होता है। तो वो उसका एक सौ तेईसवां संस्करण में होने वाला है जो पांच सितंबर से तीन अक्टूबर तक के, के बीच में आयोजित किया जाएगा इसको, ठीक ना। तो आप इसका डेट भी याद रखिएगा, पांच सितंबर टू तीन अक्टूबर, पश्चिम बंगाल में ये आपका आयोजित होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फोर्थ नंबर। फोर्थ नंबर है सरकार ने आरंभिक सार्वजनिक निर्गम यानी आईपीओ, आईपीओ का फुल फॉर्म होता है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग के माध्यम से राष्ट्रीय बीज निगम यानी national seed corporation, N NSC का फुल फॉर्म होगा नेशनल सीड कॉर्पोरेशन। आप इसे नोट कर लीजिए, national seed national seed corporation, national seed corporation NSC का फुल फॉर्म होगा। और आईपीओ का होगा इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग में कितने हिस्सेदारी बेचने की प्रक्रिया शुरू की है? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है पच्चीस परसेंट, सेकेंड में है थर्टी फाइव परसेंट, फोर्थ में है forty five percent and थर्ड में है 45% एंड फोर्थ में है 50%। तो जो आपका फोर्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी 25% हिस्सेदारी बेचने की प्रक्रिया शुरू कर दी है सरकार ने। नेक्स्ट है, आप इन दोनों को नोट कर लीजिएगा, आईपीओ और एनएससी। आईपीओ का एक बार फिर से बता दे रहा हूं कि आईपीओ का फुल फॉर्म होगा इनिशियल, नोट कर लीजिए, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। आप इसको एक बार नोट कर लीजिए। यहां पर इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट है जो आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है फिफ्थ नंबर, अहिल्या बाई होलकर का होलकर की पुण्यतिथि के रूप में किस दिन को मनाने मनाया जा रहा है? जो अहिल्याबाई होलकर थी उनकी पुण्यतिथि यानी डेथ एनिवर्सरी किस दिन को मनाया जा रहा है? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है 16 अगस्त, सेकंड में है 15 अगस्त, थर्ड में है 14 अगस्त, फोर्थ में है 13 अगस्त। आपको बताना है कि अहिल्याबाई होलकर का जो डेथ एनिवर्सरी है कब मनाया जा रहा है। तो जो आपका फिफ्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी 13 अगस्त को इनका डेथ एनिवर्सरी मना, मनाया जा रहा है। ठीक है, अब यहां पर देख सकते हैं अहिल्याबाई होलकर को 13 अगस्त को अहिल्याबाई होलकर की पुण्यतिथि के रूप में मनाया जा रहा है। वह मराठा साम्राज्य की वंशानु वंशानुगत कुलीन सर कुलीन सरदार थी। उन्होंने आक्रमणकारियों को लूटने से अपनी भूमि की रक्षा करने के की कोशिश की और उन्होंने उसने नेतृत्व भी किया था। जो उन्होंने आक्रमणकारी थे तो जो मातृभूमि थी इनकी, उनको लूटने से बचाने के लिए उन्होंने जो भी भरसक प्रयास हुआ उन्होंने किया था और जो लीडर के लीडर के रूप में नेतृत्व भी उन्होंने की थी। नेक्स्ट है सिक्स नंबर। सिक्स नंबर है, हाल ही में किस राज्य ने मवेशियों के वध उपयोग और परिवहन को विनियमित करने के उद्देश्य से मवेशियों के संरक्षण विधेयक 2021 पारित किया है? यानी जो जो मवेशी हैं, जो कैटल्स हैं, उनको उनके वध के रोकने के लिए या उनको अधिक उपयोग किसी काम में न किया जाए उनको रोकने के लिए संरक्षण विधेयक, मवेशी संरक्षण विधेयक पास किया। एंड आपके ऑप्शन में है अरुणाचल प्रदेश, सेकंड में है Uttar Pradesh, third Assam and fourth में मध्य प्रदेश है। सिक्स्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर हो जाएगा। असम ने मवेशी संरक्षक विधेयक 2021 पास किया है।
यहाँ पर देख सकते हैं, असम विधानसभा ने हाल ही में राज्य में मवेशी के वध्य खपत और परिवहन को विनियमित करने के उद्देश्य से मवेशी संरक्षण विधेयक 2021 पारित की है। नेक्स्ट है सेवेंथ नंबर। सेवेंथ नंबर है भारतीय अंतरिक्ष अन, अन, अनुसंधान संगठन यानी इसरो 2021 में किस भूटानी उपग्रह को लॉन्च करेगा? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है अपोलो, सेकंड में है I N S two B, third में है I N S A and fourth में है आई एन एस थ्री। तो जो आपका सेवेंथ का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी उस उपग्रह का नाम है I N S two B. ये एक भूटानी उपग्रह है, ठीक, जो 2021 में इसरो द्वारा लॉन्च किया जाएगा। नेक्स्ट है, अब यहाँ से कुछ रिलेटेड फैक्ट है आप देख सकते हैं, जिसका नाम है I N S two B satellite, एक भूटानी सैटेलाइट ग्रह है, सैटेलाइट उप, उपग्रह है। नेक्स्ट है एट नंबर, नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने घरेलू किराए की निचली और ऊपरी सीमा को बढ़ाकर कितनी कर दी है? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है 9.45%, सेकंड में है 5.43%, थर्ड में है 12.82% एंड फोर्थ में है 15%। तो जो आपका एट का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी 12.82% ने नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने घरेलू किराए की निचली और ऊपरी सीमा को बढ़ा दिया है। अब यहां से पढ़ सकते हैं, ये आपका कुछ उस क्वेश्चन से रिलेटेड फैक्ट है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्थ नंबर। नाइन्थ नंबर है 6 अगस्त को सब समाप्त सप्ताह में भारत का विदेशी भंडार कितना है? जो 6 अगस्त को समाप्त हुआ था उस सप्ताह, उसमें बताना था कि भारत का विदेशी भंडार कितना है। एंड आपके ये ऑप्शन है, ठीक। तो जो आपका नाइन्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी छह सौ इक्कीस पॉइंट चार छः चार बिलियन डॉलर, ये आपका सिक्स नाइन्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है टेंथ नंबर। टेंथ नंबर है एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक ने किस अभियान का अनावरण किया है? जो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक है, बताना है कि उसका जो किस अभियान का अनावरण यानी किया है। एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है बदलाव जरूरी है, सेकंड में है बढ़ते रहो, थर्ड में है बदलाव हमसे है एंड फोर्थ में रहे फोर्थ में जागरूक रहो।
बताना है कि एयू जो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक है उसने किस अभियान का अनावरण किया है, अनावरण यानी उद्घाटन किया है। तो जो आपका सी नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी बदलाव हमसे है, इस कोट को अनावरण किया है। अब यहाँ से एयू बैंक के बारे में कुछ डिटेल है, आप पढ़ सकते हैं। इलेवेंथ नंबर, इलेवेंथ नंबर है रॉयल इनफील्ड के नए सीईओ और आइसर मोटर लिमिटेड ईडी के नए नए ईडी कौन है? जो बताना है कि रॉयल इनफील्ड है और आइसर मोटर है, आइसर मोटर है, उनके नए ईडी का नाम क्या है? तो एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है विनोद कुमार दसेरी, सेकंड में है बी गोविंद राजन, थर्ड में है चित्रा मजमुदार एंड फोर्थ में है नीरज सिंह। तो जो रॉयल इनफील्ड और आइसर मोटर के नए ईडी हैं उनका नाम है आपका बी गोविंद राजन। ठीक, ये नए ईडी और सीईओ बने हैं, आइसर मोटर का नए ईडी बने हैं और रॉयल इनफील्ड के सीईओ भी बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्थ नंबर, ट्वेल्थ नंबर है गंधार जिले हाल ही में तालिबान ने कब्जा कर लिया, वो किस देश में है? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है पाकिस्तान, सेकंड में है सीरिया, थर्ड में है अफगानिस्तान एंड फोर्थ में है किर्गिस्तान है, कजाकिस्तान है। आपको बताना है कि जो कंधार जिला है वो हाल, हाल ही में तालिबान द्वारा कब्जा किया, किया गया है, वो किस देश में है? तो जो कंधार जिला है वो आपका अफगानिस्तान में पड़ जाएगा, यानी अफगानिस्तान है वो, और जिसे हाल ही में तालिबान द्वारा कब्जा कर लिया गया है। नेक्स्ट है थर्टीन नंबर, थर्टीन नंबर है भारत ने हिमाचल प्रदेश से सेब के पांच किस्मों की पहली खेप किस देश को निर्यात की है? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है यूनाइटेड किंगडम, सेकंड में है नीदरलैंड, थर्ड में है बहरीन एंड फोर्थ में है जर्मनी। तो जो आपका थर्टींथ का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका सी नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी बहरीन को पांच किस्मों की सेब हिमाचल प्रदेश से आपको एक्सपोर्ट किया गया है, ठीक ना। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पांच किस्मों का नाम भी है जिसे बहरीन को एक्सपोर्ट किया गया है। नेक्स्ट है फोर्टीन नंबर, फोर्टीन नंबर है हाल ही में शुरू किया गया ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम किस क्षेत्र में लिया जा रहा है? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है किस क्षेत्र को लिया जा रहा है, एक क्षेत्र है जिसे ब्लू फ्रीडम के तहत अपने अंडर यानी इंडिया के अंदर उसे लिया जा रहा है। एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है सियाचिन, सेकंड में है लेह लद्दाख, थर्ड में है लद्दाख एंड फोर्थ में है कश्मीर है। तो ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम के अंतर्गत जिस क्षेत्र को लिया जा रहा है वो क्षेत्र है आपका सियाचिन, ठीक ना, सियाचिन है जिसे ब्लू फ्रीडम के अंदर लिया जा रहा है। नेक्स्ट है, और ये क्वेश्चन आपको होमवर्क के में मिलेगा, भारत का पहला drone forensic lab and research centre किस राज्य ने खोला है? भारत का पहला ड्रोन फोरेंसिक लैब एवं रिसर्च सेंटर किस राज्य ने खोला है? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है केरला, सेकंड में है कर्नाटका, थर्ड में है हरियाणा एंड फोर्थ में है गुजरात। और इस क्वेश्चन को आपको होमवर्क में है कमेंट करके बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। आप हमें टेलीग्राम पर भी कमेंट कर सकते हैं, यूट्यूब पर भी कमेंट कर सकते हैं या फेसबुक पर भी, कहीं भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि 15 का करेक्ट आंसर क्या होगा। ठीक, सो आज के लिए बस इतना ही। और इस पीडीएफ के लिए हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।